हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है tech brijwasi यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं गवर्नमेंट के द्वारा जो जनधन खातों में पाँच सौ रुपये की किस्त दूसरी भेजी जानी है, तो दोस्तों वो पाँच सौ रुपये की जो किस्त है जो पिछले महीने आपको भेजी गई थी उसी तरीके से भेजी जाएगी, लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर है। ये अब आपको पिछले महीने की नौ तारीख तक मिल गई थी, लेकिन ये वाली किस्त आपको नौ तारीख तक नहीं मिलेगी, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये किस्त किस के पैसे किस किस को मिलेंगे और कब तक मिलेंगे, ये सारी डिटेल जानकारी मैं इस वीडियो आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है हमारे देश में लॉकडाउन चल रहा है, जिसकी वजह से जनधन खाते में महिलाओं के पाँच पाँच सौ रुपये भेजे जा रहे हैं। इसकी पहली किस्त भेजी जा चुकी है, तो आप यहाँ देख सकते हैं आपकी जो दूसरी किस्त है वो उसके पैसे आपको सोमवार को यहाँ पर भेज दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये जो पैसे हैं किस तरीके से आपके अकाउंट भेजे जाएंगे और पैसे निकालने के कुछ नियम हैं जिनके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं यहाँ पर जनधन खाते में दूसरी किस्त आ चुकी है, किस किस के अकाउंट में आएंगे ये भी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है कोरोना का संकट हमारे देश में लगातार अभी बढ़ रहा है, सत्रह मई तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है और जो तीन महीने तक पाँच पाँच सौ रुपये की जो किस्त आपके अकाउंट में डाली जानी है वो सोमवार को डाल दी जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरीके से अप्रैल माह में पाँच पाँच सौ रुपये आपके किस तरीके से डाले गए थे, जीरो और एक जिसकी अकाउंट संख्या थी उनके दो अप्रैल को डाले गए थे और इसके अलावा जिनके अकाउंट संख्या तीन दो या तीन थी उनको तीन अप्रैल को डाले गए थे और जिनके अकाउंट संख्या चार या पाँच थी तो उनके अकाउंट में पैसे चार अप्रैल को डाले गए थे। तो इसी तरीके से आपके इस महीने के भी पैसे डाले जाएंगे, लेकिन इसमें कुछ अंतर किया गया है तो वो अभी हम जान लेते हैं। तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं जनधन खाते में डाले जाने वाले पाँच सौ रुपये की दूसरी किस्त मई माह के में उसी तरीके से डाली जाएगी जिस तरीके से पहली किस्त दी गई थी, लेकिन इसमें जो पहली किस्त थी वो दो अप्रैल को दी गई थी और ये किस्त आपको दी जा रही है चार चार मई से, यानी कि पिछले महीने की दो तारीख को दी गई थी और यहाँ से चार मई को दी जा रही है, चार तारीख से दी जा रही है। तो ये जो पैसे हैं दोस्तों आपके पहले नौ तारीख तक आ गए थे, लेकिन इस बार जो आपके पैसे आने वाले हैं वो आएंगे आपके ग्यारह मई तक। आप यहाँ तक लिख सक देख सकते हैं पिछले महीने नौ ता-, महीने नौ तारीख को डाली गई थी और इस महीने आपको ग्यारह तारीख को आपके पैसे पाँच सौ रुपये आएंगे आपके अकाउंट में। तो यहाँ आप देख सकते हैं किस तरीके से आएंगे। तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है जिन महिलाओं के जनधन खाते में अंतिम संख्या जीरो या एक है उनके अकाउंट में पैसे चार मई को आएंगे और ये पैसे वो पाँच तारीख को निकाल सकते हैं, पाँच मई को निकाल सकते हैं। जिनके अकाउंट संख्या दो या तीन है वो पाँच मई को पैसे आएंगे, वो छः तारीख को इस पैसे निकाल सकते हैं। इसी तरीके से आपके अकाउंट में ग्यारह मई तक पैसे डाले जाएंगे। तो आप यहाँ पर इस तरीके की लिस्ट भी देख सकते हैं, ये देख सकते हैं पूरा ब्यौरा दे रखा है। जीरो व एक है उनकी चार मई को आएंगे, दो या तीन वाले को पाँच मई को, चार व पाँच जिनकी बैंक खाते की नंबर है उनके छः मई को, छः या सात वाले को आठ मई को, आठ या नौ वाले को ग्यारह मई को पैसे आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये भी लिखा हुआ है इसमें कि आप सभी लोग लॉकडाउन का पालन करते हुए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए आप ये पैसे निकाल सकते हैं और इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। अगर इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें यहाँ पर कमेंट बॉक्स यहाँ दिख रहा है आपको, कमेंट बॉक्स में यहाँ कमेंट करके पूछ सकते हैं, यहाँ का आपका रिप्लाई मिल जाएगा। और इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपका रिप्लाई।